Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. एक कॉमन सवाल जो हमारे मैसेजेस बॉक्स में भरा हुआ है वो ये है, सर अब जो भी रिजल्ट रहा उसके बेसिस पे हम मई 23 में single group दे, है ना, या Both Group दे, ठीक है। अब एक मैं जनरलाइज्ड एडवाइस देने का कोशिश करता हूँ, इसलिए मैंने बहुत सारे सिनेरियोज क्रिएट कर दिए जो मैक्सिमम सिनेरियो मेरे पास रिसीव हो रहे थे, ठीक है। तो कोशिश करेंगे इस वीडियो के थ्रू हम उस क्वेरी को आंसर कर देवे। बट वीडियो शुरू करने के पहले चैनल को सब्सक्राइब किए बिना वीडियो देखा ना तो पता है ऐसे शनि का प्रकोप लग जाता है भाई साहब, तो पहले सब्सक्राइब कर लो। उसके अलावा मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां बहुत सारी चीजें आने वाली है, राइट, तो उस टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले आपको single group और Both Group में से कैसे डिसाइड करना चाहिए। तो अब दो तरह के स्टूडेंट रहेंगे, एक जिनका पहला अटेम्प्ट है मई 23 में और एक जो पहले अटेम्प्ट दे चुके हैं, ठीक है। तो पहले अटेम्प्ट वालों की बात करते हैं जिनका अटेम्प्ट फर्स्ट है मई 23 में। अगर आपके लगभग लगभग छह सब्जेक्ट हो चुके हैं, है ना, क्लासेस, छह सब्जेक्ट की क्लासेस आपने कंप्लीट कर लिया approximately, if the answer is yes, आप बोथ के लिए जा सकते हो। लेकिन अगर आपके चार या पांच सब्जेक्ट ही हुए या तीन सब्जेक्ट ही हुए, है ना, मतलब काफी हद तक आपका पोर्शन फिफ्टी परसेंट से ज्यादा बाकी है, दो तीन सब्जेक्ट हुए, चार सब्जेक्ट हुए, है ना, तो उस केस में अगर आपके छह, मेरे को ऐसा लगता है अगर आपको छह से कम है अभी, तो ऐसा अपना आपको single group देना चाहिए। Because देखो अगर छह सब्जेक्ट आपके हो गए ना, तो दो सब्जेक्ट आप साइमल्टेनियसली एक स्पेसिफिक टाइम पे चला सकते हो सुबह के समय पे, और बाकी पूरा दिन आप रिवीजन में डाल सकते हो, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। ये उनके लिए जिनका अटेम्प्ट मई 23 में है। अब हम बात करते हैं वो स्टूडेंट जो अटेम्प्ट नवंबर 22 में दिए थे या पहले भी दिए थे, अब क्लियर नहीं किए इस अटेम्प्ट में, ठीक है। तो सबसे पहली बात आपको सिंगल देना चाहिए, बोथ देना चाहिए। अगर आपके नवंबर 22 में आपने Both Group दिए थे, है ना, अब देना अलग होता है, एक होता है ना कि एक ही ग्रुप सर आता था, सेकंड ग्रुप तो नाम के लिए दिया था, वैसा नहीं बोल रहा हूं मैं, आपने डिसेंट प्रिपरेशन से दोनों ग्रुप दिए थे, बाई चांस आप दोनों क्लियर नहीं करे, लेकिन आपने दोनों डिसेंट प्रिपरेशन से किए थे, मतलब 60 70 80% सिलेबस तो कवर किया होगा डिसेंटली, राइट। अगर आप ऐसे पोजीशन में हो जहां आपने नवंबर में दोनों दिए थे, है ना, विद डिसेंट प्रिपरेशन, आप अभी भी बोथ ही देना, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है आप क्योंकि सिंगल पे शिफ्ट मारोगे, सिंगल पे तब शिफ्ट मारना जब आपने एक ही दिया था, सेकंड सिर्फ नाम का दिया था और सेकंड की कोई प्रिपरेशन नहीं की है। अगर आपने डिसेंट प्रिपरेशन में बोथ दिया था तो मेरे को लगता है आप अभी भी बोथ दो और बोथ निकालने का कोशिश करना। ऑफकोर्स जो भी बोथ देने का बात कर रहा हूं ना मैं, provided you are ready to work hard, मतलब hard work is a prerequisite. अगर आप वो करोगे तो बोथ का सोचना पहले बता रहा हूं मैं, और सिंगल भी दोगे तो भी हार्डवर्क तो करना ही है ना यार, ठीक है। चलो अच्छा, अगर आपने अभी मैक्सिमम लोग यहां भी है जहां नवंबर 22 में single group दिए थे, ठीक है, अब वो रिजल्ट के, सॉरी एग्जाम के बाद से लेकर रिजल्ट के बीच में थोड़ी सी ग्रुप टू प्रिपरेशन शुरू कर दी, अब शायद रिजल्ट नेगेटिव आया, अब सोच रहे कि सिंगल दे कि बोथ दे मई ट्वेंटी थ्री में, मैक्सिमम लोग यहाँ इस सिनेरियो में भी है, तो क्या करें? तो इसलिए मैंने दो सिनेरियो बनाए। अगर आपने नवंबर ट्वेंटी टू में सिंगल दिया था, ठीक है, और आपने एग्जाम देते ही प्रिपरेशन ग्रुप टू की शुरू कर दी थी, ठीक है, और ग्रुप टू की प्रिपरेशन शुरू करने के बाद आपके मिनिमम दो सब्जेक्ट हो चुके थे, ठीक है, मतलब रिजल्ट से लेकर, सॉरी एग्जाम से लेकर रिजल्ट के बीच में आपने, मतलब एज ऑफ now आपने एक, एक ग्रुप दिया था और जो दो ग्रुप और जो ग्रुप नहीं दिया था उसके आपने एटलीस्ट दो सब्जेक्ट अप्रोक्सीमेटली मोटा मोटी कवर कर लिए हैं, तो आप इस केस में बोथ ट्राई कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आपके अभी सिर्फ दो सब्जेक्ट बचे है ना पढ़ने के लिए। ग्रुप एक ग्रुप आपने दिया था उसका आपको रिवाइज रिविजन करना है, दो सब्जेक्ट आप पढ़ चुके उसको आपको वापस रिवाइज करना है और सिर्फ दो ही बाकी है, तो अगेन आप वो कर सकते हो कि दिन का सुबह का तीन घंटा आप जो नया सब्जेक्ट बाकी है उसमें दे दो और बाकी के जो भी सात आठ घंटे बचते हैं उसको आप रिविजन में फोकस कर लेना, ठीक है। अगर मतलब इसका single group दिया और दो सब्जेक्ट अब तक कर लिए दूसरे ग्रुप के, तो आप बहुत कोशिश कर सकते हो। अगेन प्री रिक्विजिट है क्या, मेहनत करने को रेडी हो मिनिमम दस से बारह घंटा। अच्छा, अगर single group दिया था और आपने ना दूसरे ग्रुप की पढ़ाई शुरू ही नहीं करी, ठीक है, या फिर आपने शुरू करी थी लेकिन एक सब्जेक्ट छोटा बड़ा हुआ था, है ना, एक सब्जेक्ट का थर्टी परसेंट हुआ था, दो सब्जेक्ट के thirty thirty forty forty percent हुए थे। इन शॉर्ट अगर आपने single group दिया था नवंबर ट्वेंटी टू में और अब तक जो दूसरा ग्रुप है वो दूसरा ग्रुप या तो आपने स्टार्ट नहीं करा है या फिर दो से कम सब्जेक्ट आपके हुए हैं, तो उस केस में मुझे लगता है कि आपको single group देना चाहिए, है ना। मतलब कौन सा ग्रुप देना चाहिए, जिसकी क्लास आपने नव-, मतलब जो आपने नवंबर ट्वेंटी टू में ग्रुप दिया था वही ग्रुप आपको मई ट्वेंटी थ्री में देना चाहिए, ठीक है। अगर आप अभी भी ऐसा बोलोगे नहीं नहीं सर हम एफर्ट मार लेंगे, तो मुझे ऐसा लगता है अगर आप जहाँ जहाँ मैंने single group रिकमेंड किया है, अगर उनको बच्चों को लगता है मुझे दो देना भी है, तो पता है क्या करो, पहले एक ग्रुप कंप्लीट कर लो पढ़ के, फिर देखो हाथ में समय कितना बचा है, ठीक है। अगर समय आपको लगता है एक ग्रुप पढ़ने के बाद सभी समय बहुत सारा बचा है, तो सेकंड ग्रुप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब काफी बच्चे ये भी पूछते हैं सर एक ग्रुप और उसमें एक एग्जाम्पशन वो ट्राई करें। अगर आपको ऐसा करना है ना तो सबसे पहले जो मेन ग्रुप देने का प्लान है उसको पक्का करना, वो वहाँ के एक एग्जाम्पशन के चक्कर में यहाँ इस वाले ग्रुप की वाट मत लगा देना। तो अगर आपको वो एक ग्रुप और एग्जाम्पशन टारगेट करना है, मैं सबसे पहले तो बोलता हूँ वो एग्जाम्पशन वाले काम है ना मेरे को ज्यादा पसंद नहीं आते, क्योंकि उसमें एग्जाम्पशन के चक्कर में आप ग्रुप वन मालूम पड़ा क्लियर नहीं करे, तो ग्रुप वन आपका मेन रहना चाहिए। समय बचता है तो फिर वो एक एग्जाम्पशन वगैरह ट्राई कर लो जो भी है। क्लियर है यहां तक? ठीक है। अब उसके अलावा मेरे को कुछ कुछ पॉइंट आपको बताने हैं, ठीक है, जिससे ना आप अपना जो रिजल्ट है वो पास में कन्वर्ट कर सकते हो। अब ये जो भी आप ग्रुप दोगे, एक ग्रुप दो ग्रुप जो भी है, अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में डर लगता है ना, मैं आपको रिकमेंड करूंगा प्लीज किसी की क्लास ले लो। मैं ये नहीं बोल रहा मेरे ले लो भाई, है ना। तो आपको जिसका भी लेना आप ले सकते हो। जैसे आपको एफ आर में डर लगता है, एस एफ एम में लगता है, ऑडिट में लगता है, लॉ में लगता है, जिसमें भी लगता है, सी एम पी, जिसमें भी बहुत डर लगता है, या आपको लगता है कि मेरे, मेरे अच्छे से नहीं पढ़ के हुआ है, सिर्फ नाम के लिए दे रहा था, थर्टी फोर्टी आ जाया करते थे, लेकिन आपको अंदर से पता है कि ढंग से नहीं पढ़ा है, इसको तमीज से नहीं पढ़ा है, तो उस केस में उसकी फास्ट ट्रैक लेना। फुल कोर्स अभी लेने का समय नहीं है अगर आपका अटेम्प्ट मई ट्वेंटी थ्री में है तो, राइट। तो जिसमें डर है एक आध सब्जेक्ट का फास्ट ट्रैक अफोर्ड कर सकते हो। सर आपका एफ आर का फास्ट ट्रैक है क्या? हाँ, मेरा एफ आर का फास्ट ट्रैक है which is starting on eighteen of January. मैंने मेरे चैनल पे एक वीडियो भी बनाया है इसके रिगार्डिंग, ठीक है।
जिसमें I given all the details, तो आप वो वीडियो देख सकते हो, ठीक है। और ये ऑफर है जो 15 जैन तक ही, उसके बाद वो खत्म हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो फटाफट जाके ले लो BB Virtuals की वेबसाइट पे। BB Virtuals मतलब भंवर बोराना सर की जो वेबसाइट है वहां आप जाके ले सकते हो, भंवर बोराना सर की जो वेबसाइट है वहां से, ठीक है। उसके बाद जिस सब्जेक्ट में डायरेक्ट क्लास ले लिया आपने, ठीक है। उसके अलावा आप जब भी अभी प्रैक्टिस करोगे ना, राइटिंग प्रैक्टिस पे ज़्यादा फोकस करो। मैक्सिमम बच्चे कहाँ फंस रहे पता है कि आपको, लिख कर प्रैक्टिस नहीं करते, ऑडिट कर लेते, रेफर कर लेते, एग्जाम में जाके रियलाइज होता है कि अभी रिकॉल नहीं हो रही है चीज़ें। तो प्लीज़ do writing practice. उसके अलावा एक मॉक टेस्ट आपको एग्जाम के पहले देना ही चाहिए। अगर आप एक मॉक टेस्ट नहीं दोगे तो जो आपका एग्जाम है वो आपका मॉक टेस्ट बन जाएगा। तो एक मॉक टेस्ट देना चाहिए। सर किसी की टेस्ट सीरीज खरीदे क्या, वो आपका डिस्क्रिप्शन है। मेरे को लगता है आप टेस्ट सीरीज नहीं भी लोगे तो भी चलेगा। आईसीआई का मॉक टेस्ट दो और सेल्फ चेक करो। सेल्फ चेक करोगे तो गलतियां खुद की मालूम पड़ेगी। तो ये था रिकमेंडेशन रिगार्डिंग एक दे या बोथ दे और कुछ जनरल टिप्स जिसकी वजह से आपका डेफिनेटली हेल्प आपको हो सकती है। उसके अलावा आपको और कुछ भी हेल्प चाहिए, किसी चीज़ पे वीडियो बनवाना है तो कमेंट सेक्शन में डाल दो, ठीक है। और बाकी जो भी अगर आपको कोई बैचेस वगैरह लेने मेरे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब लिंक है, वो आप देख सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। मैं देख रहा हूँ अभी भी बोलने पहले बोलने के बाद भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, कर जरूर लेना, ठीक है। पसंद आया लाइक जरूर करना। तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.